हाई फ्रेंज मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे वैज मियोनीज जो कि बच्चों को बहुत पसंद आती है और घर में बहुत ही कम सामान में 10-15 मिनट में बन कर तयार हो जाती है जिसे आप एक बार बना कर खाएंगे तो मार्केट के मियोनी भूल जाएंग 10 मिनट के बाद इसे निकालकर ग्राइंडिंग जार में एक कटोरी दूद और एक कटोरी तेल डाल देंगे एक कटोरी तेल हम बाद में थोड़ा थोड़ा करके यूज करेंगे इसी में हम एक चमच चीनी डाल देंगे और आधा चमच नमक डालेंगे ढकन को बंद करके मिक्सी को धीरे धीरे चलाएंगे इसे आपको हाई स्पीड पे नहीं चलाना है इसे आपको धीरे धीरे तीन से चार सेकेंड बंद करते हुए बैटर को गाड़ा करना है बैटर गाड़ा होना शुरू हो गया है इसी प्रोसेस से आप धीरे-धीरे मिक्सी को चलाएंगे और बंद करेंगे एक साथ हाई स्पीड पे चलाने से जार गरम हो जाएगा और बैटर गाड़ा नहीं होगा पतला ही रहेगा अब मिक्सी को में बीच में बंद करके एक बार धकन को हटा देना है और थोड़ा-थोड़ा करके तेल डालना है थोड़ा सा तेल हम डालेंगे और एक चम्मच विनेगर डालके धकन बंद करके फिर से एक बार उसी प्रोसेस में मिक्सी को चलाएंगे दूद और तेल का रेश्यो आपको इसी प्रकार रखना है अगर आप एक कप दूद ले रहे हैं तो दो कप तेल लेना है इसी रेश्यो से आपकी परफेक्ट में उनी बन कर तयार होगी हम ड़कन हटा के चेक करेंगे हमरा बैटर गाड़ा हो गया है अब इसमें जो बचा हुआ तेल है वो भी डाल देंगे और ढ़कन को बंद करके मिक्सिको उसी प्रोसेस में चलाएंगे अब म्योनी को ऐसे बना के देखे आपके म्योनी एकदम बढ़िया मार्केट जैसी बन कर तयार होगी अब मिक्सिको बंद करके धकन हटा के चेक कर लेते हैं हमारा बैटर एकदम गाड़ा हो गया है और म्योनी बन कर तयार हो गई है इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे देखे फ्रेंड्स हमारी म्योनी कितनी परफेक्ट बन कर तयार होई है आप स्टेप बाइ स्टेप इसी साब अगर बनाते हैं तो मार्केट जैसी म्योनी घर पर ही बन कर तयार होगी फ्रेंस आपको मेरी रेसिप अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगए अपने फ्रेंस और फैमली के साथ मेरी वीडियो को शेर करिएगए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगا ऐको फ्रेंस बाइ फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ